Hello guys, welcome to my channel. Please subscribe and press bell icon. Guys ये मेरा आज पहला ब्लॉगिंग है और हम ये lal qila के बारे में आप लोग को इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं और ये ब्लॉगिंग कर रहे हैं lal qila में आज न्यू Delhi में। सो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिए। और हम आ चुके हैं red fort में, जो इसको हिंदी में lal qila बोलते हैं। और ये Delhi में लोकेटेड है, ओल्ड Delhi में, अपनी पुरानी Delhi में लोकेटेड है। और ये लाल कलर से पेंट हुआ है और लाल बोलते हैं, पुराने लोग सब बोलते हैं कि ये लाल ईंटा से बना हुआ है, स्टोन से, इसीलिए इसको lal qila बोलते हैं। ये मुग़ल काल में बना हुआ है, ऐतिहासिक स्मारक है ये। India के लिए बहुत बड़ा ऐतिहासिक स्मारक है। lal qila एक सौंदर्य और आकर्षण देखने के लिए बहुत दुनिया से मतलब हर एक कोना कोना का आदमी आते हैं घूमने के लिए यहाँ पे। एक tourist एरिया होने के कारण ये नियरली 250 एकड़ में फैला हुआ है। इसको दिन भर लग जाएगा आपको अच्छा से घूमने के लिए और म्यूज़ियम वगैरह घूमने के लिए। इसका हाइट जो वाल वगैरह देख रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट हाइट का वाल है। ये मिनिमम हाइट इसका है 59 फीट और मैक्सिमम 108 फीट का हाइट है इसका। ये जो तिरंगा देख रहे हैं ये 15 अगस्त को इंडिपेंडेंस डे में अपना India का प्राइम मिनिस्टर होस्ट करते हैं अपना तिरंगा। और ये एंट्री गेट है, आप देख रहे हैं ये हम लोग एंट्री हो चुके हैं। ये अंदर का सीन है और ये ये तिरंगा अपना 15 अगस्त में होस्ट करता है नरेंद्र मोदी अभी जो अपना प्राइम मिनिस्टर हैं। और ये मुग़ल एम्पायर का टाइम में ये बिल्ड हुआ है। ये आप अंदर में देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा स्टॉल वगैरह है। ये स्टॉल में आपको बहुत सारा ऐतिहासिक सामान सब मिलेंगे और जैसे कैप वगैरह, ये lal qila के बारे में बुक वगैरह और ज्वेलरी वगैरह है यहाँ पे। ये हम लोग ट्यूसडे आए थे तो थोड़ा भीड़ कम था और हम लोग अब यहाँ बाहर निकल के देख रहे हैं बहुत सारे फ़ोटो शूट हो रहा है और यही पे प्रोग्राम होता है जो डीजे वगैरह दिखे हैं, लाइट वगैरह, ये फील्ड में प्रोग्राम वगैरह होता है। Thank you for watching.